imran Khan की गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान की हालत क्या है और वहां धारा 144 लागू कर दिया गया है और हिंसा प्रदर्शन इतना ज़्यादा हो रहा है कि छह लोगों की मौत हो चुकी है अब तक। क्या है पूरी खबर, चलिए आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, मैं हूं खुशबू वर्मा, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY। पूर्व पीएम imran khan की गिरफ्तारी के बाद पूरे पाकिस्तान में हिंसा जारी है। पेशावर, इस्लामाबाद समेत कई शहरों में पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ यानी कि पीटीआई के समर्थक आगजनी और तोड़फोड़ कर रहे हैं। अब तक छह लोगों की मौत की खबर आई है। इसी बीच पाकिस्तान के पूर्व गवर्नर और पीटीआई लीडर उमर चीमा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। कार्यकर्ताओं ने देर रात रावलपिंडी के आर्मी हेडक्वार्टर में तोड़फोड़ की। लाहौर में गवर्नर हाउस, आर्मी कमांडर का घर जला दिया गया। कई फौज अफसरों के घर हमले किए गए। कराची में कैंट एरिया में भी ऐसी घटनाएं हुई हैं। पाकिस्तान अखबार डॉन के मुताबिक हिंसा को देखते हुए पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट सेवा बंद कर दिया गया है। देश में प्राइवेट स्कूल भी बंद रहेंगे। राजधानी इस्लामाबाद, पंजाब प्रांत और पेशावर में धारा 144 लागू कर दिया गया है। मंगलवार को गिरफ्तारी के बाद imran khan को आज कोर्ट में पेश किया जाएगा। उन्हें जांच एजेंसी यानी कि एनएबी के ऑर्डर पे पाकिस्तान रेंजर्स ने अरेस्ट किया था। इसके बाद खान को पूछताछ के लिए रावलपिंडी में एनएबी के हेडक्वार्टर में शिफ्ट किया गया था। केस में सुनवाई के लिए पूर्व पीएम को एनएबी कोर्ट या जुडिशियल कॉम्प्लेक्स नहीं लाया जाएगा। इसकी जगह इस्लामाबाद पुलिस हेडक्वार्टर में सुनवाई होगी। पाकिस्तान सरकार ने कहा है कि इमरान की जान को खतरा हो सकता है, इसलिए ये फैसला लिया गया है। पाकिस्तान रेंजर्स ने मंगलवार को imran khan को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया था। इमरान हाई कोर्ट में दो मामलों में जमानत के लिए पहुंचे थे, जहां पाकिस्तान रेंजर्स ने उन्हें अरेस्ट कर लिया। इमरान अगले चार से पाँच दिन तक जांच एजेंसी एनएबी की कस्टडी में रहेंगे। ये गिरफ्तारी अल कादिर यूनिवर्सिटी स्कैम केस में की गई थी। उन पर अरबों रुपए के घोटाले और मनी लॉन्ड्री का आरोप था। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि क्या है अल कादिर ट्रस्ट केस। खान जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने मलिक रियाज को मनी लॉन्ड्री केस में फंसाया। ब्रिटेन में रियाज की अरबों रुपए की प्रॉपर्टी जब्त कर ली गई। इसके बाद एक डील के तहत ब्रिटेन की राष्ट्रीय अपराध एजेंसी यानी कि एनसीए ने पाकिस्तान सरकार को करीब एक हज़ार नौ सौ उनहत्तर करोड़ रुपए भेजे थे। इमरान खान, उनकी पत्नी और दूसरे पीटीआई लीडर्स ने मिलकर इसकी जानकारी कैबिनेट को नहीं दी थी। पैसा वापस आने के पहले इमरान ने एक ट्रस्ट बनाया, नाम रखा अल कादिर ट्रस्ट। उन्होंने एक यूनिवर्सिटी बनाई जो मजहबी ता-, तालीम देने वाली थी। इसके लिए अरबों रुपए की जमीन मालिक रियाज ने दी थी। बुशरा बीबी को डायमंड रिंग भी गिफ्ट किया था। बदले में रियाज के तमाम केस खत्म कर दिए थे। होम मिनिस्ट्री राना सनाउल्लाह ने कहा, कम से कम 60 अरब रुपए की चपत सरकारी खजाने को लगी। 13 महीने में एक बार भी इमरान या बुशरा पूछताछ के लिए नहीं आए। 3 साल में इस यूनिवर्सिटी में महज 32 स्टूडेंट ने ही एडमिशन लिया। केस तो सिर्फ बहाना है, असली वजह कुछ और है। चलिए ये भी बिंदु को समझने का प्रयास करते हैं। इमरान को अल कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार किया गया। पाकिस्तान के अखबार द डॉन के मुताबिक अल कादिर ट्रस्ट घोटाला 50 अरब अरब रुपए से ज्यादा का है और इसका फायदा इमरान, पत्नी बुशरा बीबी और बुशरा की दोस्त फराह गोगी ने उठाया था। रविवार को एक रैली में इमरान ने खुफिया एजेंसी आईएसआई की पॉलिटिकल विंग के चीफ फैजल नसीर पर बेहद संगीन आरोप लगाए थे। खान ने कहा था, फैजल मुझे कत्ल करना चाहते हैं, इसमें कुछ अफसर उनका साथ दे रहे हैं। फौज को मजबूरन सामने आकर इन आरोपों को खारिज करना पड़ा। इसके बाद मंगलवार को लाहौर से पेशी के लिए इस्लामाबाद रवाना होने से पहले इमरान ने कहा, फौज कान खोलकर सुन लो, मैं डरने वाला नहीं हूं। इसके करीब 4 घंटे बाद ही उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बायोमेट्रिक रूम से शीशों तोड़कर गिरफ्तार कर लिया गया। माना जा रहा है कि फौज को चैलेंज करने के बाद ही खान की गिरफ्तारी तय की गई थी। तो ये थी इमरान की गिरफ्तारी का मामला और इसके आगे क्या हिंसा प्रदर्शन हो रहा है पाकिस्तान में वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता चुकी हूँ और आगे क्या होगा ये भी हम आपको इस वीडियो में, आगे की वीडियो में हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो ऐसी ही खबरों को देखने के लिए देखते रहें नज़र टुडे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।